नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल MIM News Express पर के लिए विपक्ष का सहीयोग मांगा और साथी कॉंग्रेस के मलिकार जुन खडगे ने पी-म की गैर मौजूद्गी पर सवाल उठाते हुए कहा कि प्रधान मंत्री ने तीन क्रशी कानूनों को वापत लेने की घूशना पर माफी मांगते हुए कहा था कि वे किस्तानों को सम प्रधान मंत्री आएंगे लेकिन किसी कारण से वे नहीं आए उन्होंने कहा कि हम प्रधान मंत्री से क्रशी कानूनों को लेकर कुछ बातों पर इस्थिती स्पस्च करना चाते थे खड़गे ने कहा कि सर्वदलिय बैठक में 15 से 20 महतपूर मुद्दों पर चर्चा हुई पर सरकार का सहयोग करना चाते हैं अच्छे विदेयक आएंगे तब हम सरकार को सहयोग करेंगे अगर हमारी बात नहीं मानी गई तो व्यवधान की जिम्मेदारी सरकार की होगी और साती सर्वदलिय बैठक में सबी दलों ने सरकार से किस्तानों के उत्पादों पर MSP की गारंटी को लेकर जल से जल कानूर बनाने के संबंद में कदम उठाने की मांगी तीन क्रिशी कानूरों के खिलाफ अंदोलन के दौरान जान गवाने वाले किस्तानों को मुआफ़ा देने का विशय तता महंगाई पेट्रोल डीजल एवं वास्तावे एक नियंतरन रेखा पर चीन के साथ तनाव का मुद्दा भी बैठक में उठाये गया विपक्ष की ओर से कुछ अच्छे सुझावाए उन्होंने कहा कि सरकार विपक्ष के सकारात्मक सुझावू पर विचार करने और नियमों के तहट अध्यक्ष एवम सभापती की अनुमती से विबिन मुद्दों पर चर्चा कराने को तयार है जोशी ने कहा कि हमने अपील क है कि सदन में बिना किसी व्यावधान के कामकाज हो विपक्ष ने भी आस्वस्त किया है कि वे सदन को सो चारू रूप से चलाने में सायूग करेंगे संसत का शीत कालीन सत्र सुमवार 29 नवंबर से शिरू होकर 23 दिसंबर तक चलेगा सर्फदलिय बैठक में 31 दलों के नेताओ ने हिस्सा लिया सर्फदलिय बैठक में विपक्षनी कोरोना के कारण जान गवाने वालों को 4 लाक रुपे का मुआफ़ा देनी की भी मांग की गई साथ ही साथ किसान अंदोलन के दौरान जितने किसानों ने जान गवाई है उनके घर वालों को मुआफ़ा देनी की भी मां करना पड़ेगा आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें MIM News Express